नमस्कार दोस्तों मैं विकास स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल हेल्पिंग हैं फोरेवर पर दोस्तों आज आपको यहां बताने जाय रहा हूं कि जो आपने देखा कि एक्सिस बैंक में आज अच्छा खासा जैंप देखा गया और क्या न्यूस थी जिसके कारण यह ल पर 35 पर कहां पर बॉम्बी स्टॉक एक्षेंट पर और नस्ट पर इसने जो जम्प दी थी वो थी 14.23 परसेंट की और यह सेटल हुआ था 309.90 रुपी पर तो अच्छा खासा जो है जम्पिस ने दिया है आज और बिल्कुल बुलिस रन पर ही था जी स्टॉक और अगर वॉल्यूम देखें तो 20.5 तो लाख सेर्स जो है ट्रेड हुए थे वह बीएसी पर हुए थे और नस्ट पर लगभग 70.24 करोर सेर का जो है व और फिर्टी फर्म है तारलाइल वह इंफ्यूस कर सकती है वन बिलियन युएस डॉलर जी है वन विलियन युएस डॉलर एक्सिस बैंक में इसके जरी है वह आठ पर सेर्स और और दोस्तों में यहां हमेशा कहूंगा कि कोई भी निउस यह अगर आप इक अच्छी इंवेस हैं आप एसा ना सोचे कि आप चीए मिस हो गया है देखिए मजार में बाइक करने या सेल करने का मौका आपके पास हमेशा रहता है तो यहां आगे जो है एक्सिसन में कहा है कि उन्होंने इस मैटर में कि हमने कोई भी चीज कोई भी क्लैरिफिकेशन नहीं किया है और यह पहले हम Exchange को inform करेंगे इस मैंतर में अगर आगे इसा कुछ होता है तो पहले एक्सेंज को इनफर्म करेंगे तो हलाकी यहां पर बैंक पूरी तरह से बोल रहे हैं कि इन्होंने कोई भी इस तरह का डिसीशन नहीं लिया है एक्सिस बैंक के द्वारा और यहां पर एक्षी जो और मेंसिंग कर दूँ कि बैंक ने पहले भी इस तरह की जो है कई इन्वेस्टर्स के द्वारा पैसे जुटा है उनमें से 2017 में लगभग जिनमें इंवेस्टर्स थे और हमारा एलाइसी इंडिया उसके बाद के द्वारा भी इन्हों पैसे जुटाए थे और इसके बाद अगें 2019 में 12500 करोड की आई-पी के जरीए जुटाए थे तो यह था दोस्तों एक छोड़ी सी डिवलोप्मेंट या कहां जाए जो खावर एक सब्सक्राइब की रिगार्डिंग आ रही थी तो आसका दम यह वीडियो आपको पसंद आया होगा प्लीज लाइक कीजिए मेरे वीडियो को सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को थैंक यू